हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. सो भाई रात के आठ बज चुके हैं और आपके शिवम सर आपके सामने लाइव आ चुके हैं। आज के इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे समांतर माध्य की गणना करना सीखेंगे। और क्या सीखेंगे आज हम लोग यहाँ देखेंगे कि पद विचलन विधि क्या होती है, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है Step deviation method. ये पूरी की पूरी विधि आज के इस सेशन में हम लोग सीखने वाले हैं। एक्सरसाइज 14.1 के कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियोस को नहीं देखा है, जैसे प्रत्यक्ष विधि द्वारा माध्य की गणना कैसे करते हैं और कैसे हम लोग कल्पित विधि द्वारा ज्ञात करते हैं समांतर माध्य, अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, जाके आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए फाइनली इस सेशन को शुरू करते हैं। हमारे साथ जितने बच्चे हैं यहाँ पर सभी को मेरी तरफ से बड़ा वाला गुड इवनिंग। बहुत सारा प्यार आप लोग कर रहे हो यहाँ पे, चलिए इसी तरीके से प्यार बना रहे और शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले हम बात करेंगे अपनी पद विचलन विधि की। जो आपकी पद विचलन विधि है इसे अंग्रेजी में कहते हैं Step deviation method. अब यह विधि कब उपयोग की जाएगी? जब हमें इस तरीके के आंकड़े दिए होंगे, अर्थात वर्ग अंतराल दिया होगा और हमें बारंबारता दी गई होगी और बोला जाएगा कि आप समांतर माध्य की गणना करें। अब आपके मन में एक सवाल आया होगा, क्या यह लिखा होगा कि पद विचलन विधि द्वारा आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है? देखिए, लिखा भी हो सकता है और नहीं भी लिखा हो सकता है। अगर लिख कर आया तो आपको डेफिनेटली फिर यही वाली विधि करनी पड़ेगी, और अगर लिख कर नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी विधि का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए सीखना तीनों विधियां हैं। ओके मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले ये इसका फॉर्मूला है। आपके सामने फॉर्मूला लिखा है कि माध्य बराबर A plus sigma F U बटे में एन और गुणे में एच। पिछली क्लास में अगर आप थे तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा, नहीं भी थे तो कोई बात नहीं। ए को हम लोग क्या कहते हैं? कल्पित माध्य। ये क्या होता है अभी मैं पूरा आपको दिखाऊंगा, इसमें से कौन सा नंबर है कल्पित माध्य आपका होगा। उसके बाद एन क्या होता है? इन सारी बारंबारताओं का योग। जैसे अगर हम लोग एक दो तीन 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 छः छः चार दस दस पाँच पंद्रह और पंद्रह में छः जोड़ देंगे तो यहाँ पे हमारे पास कितना आ जाएगा? इक्कीस। इस इक्कीस को हम लोग क्या बोलेंगे? ये हमारा पूरा का पूरा जोड़ आ गया है, तो इसे हम कहेंगे बारंबारता का योग। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों एक और नंबर यहाँ पे निकालना होगा जिसे हम लोग कहेंगे यू। अब ये सर you क्या है? देखो पिछले वीडियो में आपने देखा कि हम लोग डी निकालते थे। डी कैसे निकालते थे? जिस जो लोग नए भी हैं कोई दिक्कत नहीं होगी, हम लोग डी निकालते थे। डी कैसे निकालते थे? हम लोग करते थे एक्स में ए को क्या करते थे? माइनस। एक्स क्या होता है अभी यहां निकालेंगे फिर आपको पता चलेगा। और उसके बाद हम लोग अगर आज क्या कर दें, इसको एच से डिवाइड कर दें तो हम बोल सकते हैं कि जो ये यू हमारा है, ये डी जो हमारा है, इसको हटा के हम यू बोल देंगे। समझ गए? तो कुछ नहीं है, बहुत आसान है। आज का सेशन तो बहुत ही ज्यादा आसान है।
आ गई मेरी बात समझ में? चलिए अब आपने देख लिया कि u क्या है, इसका फॉर्मूला है x माइनस ए बटे में h और u बराबर d बटे h। लेकिन मैं कहता हूं कोई फॉर्मूला आपको याद करने की जरूरत नहीं है, ये सब आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा जब तक शिवम सर हैं। लेकिन अब है तो बताना तो पड़ेगा ही ना। ये u वगैरह ना ऐसा बताऊंगा कि सब कुछ सेम होगा, मतलब आपको u की वैल्यू पहले से पता होगी सारे क्वेश्चन में, आपको फॉर्मूले लगाने की जरूरत नहीं होगी। सर ऐसा ट्रिक लेके आए हैं। अब उसके बाद h, h क्या होता है, वर्ग माप। ये कैसे निकालते हैं, ऊपरी सीमा माइनस निम्न सीमा। जैसे 10 में अगर 0 घटाएंगे 10 आएगा, 20 में 10 घटाएंगे 10 आएगा, इसका मतलब h का मान 10 है। समझ गए मेरे प्यारे बच्चों? इस तरीके से हमें ये बस एक फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। अब मैंने जो ये आपके सामने क्वेश्चन लिखा है इसी को मैं सॉल्व करना आपको सिखाता हूं, देन मैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ जाऊंगा। जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन एक और लिखा है, ये क्वेश्चन लिखे हैं, इन प्रश्नों की तरफ जाऊंगा, लेकिन पहले इसको डिस्कस करता हूं। अब आपको करना क्या होगा, सबसे पहले x निकालना होगा। x निकालने का तरीका क्या है, हम 0 में 10 जोड़ेंगे, 0 में 10 जोड़ेंगे, जितना आएगा 2 से भाग करेंगे, इसका मतलब 5, 10 0 10, 2 से भाग किया 5, इनको भी जोड़ेंगे, फिर 2 से डिवाइड करेंगे 15, फिर इनको भी जोड़ेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे 25। तो ये बार बार कौन करेगा? सबसे अच्छा तरीका है, 0 में कितना बढ़ रहा है 5, 10 में कितना बढ़ रहा है 5, 20 में कितना बढ़ रहा है 5, तो 30 में भी हम क्या करेंगे 5 बढ़ा लेंगे, 40 में भी क्या करेंगे हम लोग 5 बढ़ा लेंगे, और 50 में भी क्या करेंगे 5 बढ़ा लेंगे। ये हमने x निकाल लिया। अब हमारा काम है कि हर एक वैल्यू को यहां से ढूंढना। अब देखिए सबसे पहले हमने इस क्वेश्चन से n तो निकाल लिया, n का वैल्यू निकाल लिया, कितना आ गया बच्चों 21। अब ये कल्पित माध्य क्या है, a क्या है, देखो पद विचलन विधि में कल्पित माध्य आ गया। ये एक ऐसा मान होता है जो इस x में से कोई भी एक जो है वो वैल्यू आपको चुननी पड़ती है। जैसे कोशिश कीजिए बीच का चुनिए, तो देखिए इसको, इसको हटाया, 15 को 45 हटाया, 25 और 35 ये दोनों बीच में है, इन दोनों में किसी एक को आपको मानना पड़ेगा, किसी भी एक को। अगर आप किसी को भी नीचे वाले को मानोगे कोई दिक्कत नहीं है, आपका कुछ भी गलत नहीं होगा। ध्यान से सुने, अगर आपने ऊपर वाले को मान लिया तो कोई दिक्कत नहीं होगी, तो भी आंसर बिल्कुल सेम आएगा। तो मैं क्या करूंगा, ऊपर वाले को चलिए मैं मान लेता हूं, ठीक। और अगर ये 1 2 3 4 5 6 संख्याएं हैं, 6 चीजें हैं, है ना, 6 आपको दिख रहे हैं, अगर 5 ही होते तो कितना आसान होता, सोचिए ना होता तो फिर बीच वाला मान लेते। समझ गए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत आसान है। तो इसका मतलब हमने a बराबर कितना मान लिया है, बहुत प्यार के साथ समझे, a बराबर मान लिया कितना हमने 25, a बराबर हमारा कितना आ गया बच्चों 25 आ चुका है, ठीक। हमने a निकाल लिया, हमने n निकाल लिया। अब हम h बराबर देखते हैं इस क्वेश्चन में कितना है।
एच बराबर बहुत आसान है, हमने जो 25 माना है उसी के सामने ये क्या लिखा हुआ है 30 और ये क्या लिखा है 20। हम क्या करेंगे, 30 में 20 को घटा देंगे, है ना, और हम 10 20 में 10 भी घटा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन हमने सोचा भाई इनको घटा लेते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा, इनकी भी कोई वैल्यू बढ़ जाएगी, है ना। ये हमारा माध्य इसी के सामने आ गया है तो इसी को लिख लिया हमने, कितना आ गया 10। ये हमारा एच का मान भी आ चुका है मेरे प्यारे बच्चों। तो अभी देखो एच आ गया, एन आ गया, ए आ गया। अब हमें एफ यू निकालना है। तो भाई एफ यू निकालने के लिए पहले मुझे क्या चाहिए, एफ यू निकालने के लिए पहले मुझे यू निकालना पड़ेगा। देखो सबसे पहले तो हम आपको यू निकालने की एक ट्रिक बताते हैं और उसके बाद हम फिर आपको इसको पूरा फॉर्मूला बताएंगे। देखो यू निकालने का सबसे अच्छा तरीका, जैसे ये 25 माना ना, इसी के सामने आपको 0 लिखना है, बात समझ में आ गई। और ऊपर ऐसे गिनती लिखते हुए जाना, 1 2, समझ गए। अब 0 के नीचे आना है तो वही चीज प्लस में लिखना है, 1 2 और उसके बाद 1 2 और उसके बाद नीचे क्या हो जाएगा 3। अब अगर और होता तो 4 5 6, अगर इसके ऊपर और होता तो माइनस तीन माइनस चार माइनस पाँच। बोलो यू निकल आया कि नहीं, बोलो भाई यू निकल आया कि नहीं। कोई फॉर्मूला लगाना पड़ा नहीं। अब लेकिन हम फॉर्मूला लगा के भी दिखा देंगे ताकि आप अगर स्कूल में टीचर पूछ लेता भाई ये कहाँ से आया तो कम से कम उसको बता तो सकोगे ना। देखो ध्यान से, अब ये निकालने का तरीका बहुत अच्छी तरीके से समझना। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यू निकालने का फॉर्मूला क्या है, x माइनस ए और बटे में एच, ठीक। और हमें मान लो ये वाला निकालना है, ये वाला 2, तो क्या करेंगे इसके लिए x का मान कौन होगा 5, ठीक, और a का मान कितना है 25 और h का मान कितना है 10। मैं यहां से देखूंगा तो आएगा माइनस का 20 बटे में 10 और आंसर कितना आएगा माइनस का 2। ये आपको सबके लिए करना पड़ता, सोचिए कितना कठिन होता ना, कितना कठिन होता। और अभी क्या हो गया, कितना आसान। अब मान लो आपको ये वाला निकालना पड़ता तो x कौन है ये, आप लिखते हैं 15, 15 में क्या घटाते a मतलब 25, बटे में क्या करते 10। भाई देखो ना अभी तो कितनी बल्ले बल्ले हो गई, आपको सोचना भी नहीं है और आपके सारे मान निकलते हुए चले आ रहे हैं। समझ गए? तो बढ़िया तरीका बता दिया। अगर किसी टीचर को बताना है तो आप ये बता सकते हो। ये सारे मान कौन है, x, लेकिन इसमें से ए कौन है, जो ये वाला लिखा हुआ है, ये कौन है, ए। समझ गए बच्चों? बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा। इसको लिखना चाहते हो स्क्रीनशॉट ले लो, मिटाऊंगा नहीं मैं। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, हटाते हैं अब, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एफ यू निकालना है। हमने क्या लिखा, एफ और यू. अब देखो कितना आसान हुआ, दो एक कम दो माइनस का दो, दो एक कम दो माइनस का दो, जीरो है ना, चार एक कम चार, पांच दूना दस है ना, दस और छह त्रिक अट्ठारह। मैं ना कहता हूं आप लोगों से ये वाली विधि सीख लो, कितना भी बड़ा क्वेश्चन आएगा पेपर में बड़ी आसानी से हो जाएगा, कैलकुलेशन कभी गलत नहीं होगा। कितना आसान है बच्चों, है ना। अब हमें क्या करना है, अब हमें सिग्मा एफ यू निकालना है।
बहुत आसान है। पहले माइनस दो माइनस दो कितना हो जाएगा, माइनस का चार, ठीक। अब चार दस चौदह और चौदह में हम अपने अट्ठारह जो क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। तो हमारे पास हो जाएगा प्लस का बत्तीस, समझ गए। यहां से आंसर कितना आने वाला है, अट्ठाईस, क्योंकि बत्तीस में चार चले गए बच्चों, कितना बचेगा, अट्ठाईस बचेगा, समझ गए ना। ये हमारे पास कितना आ गया, अट्ठाईस। अब ये मेरा आ गया है। अब हमें क्या करना है, ये सारी वैल्यू को रखना है। स्क्रीनशॉट ले लो, इसको साफ करने वाला हूं मैं। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, समझ में आया क्या करना है। पहले हमें इन माइनस माइनस को जोड़ लेना है, बाद में प्लस प्लस को जोड़ लेना है, और उसके बाद तब इस तरीके से करना है। अगर आपने सबको एक साथ किया तो गलत हो जाएगा। पहले माइनस माइनस, फिर प्लस वाले, फिर उसके बाद ये इस तरीके से करना है, समझ गए। चलिए इतना तो क्लियर। देखो अगर अभी नहीं एक क्वेश्चन में समझ में आ रहा है तो बेटा एक बार में कोई चीज़ नहीं आती, ये चीज़ आप सीख लो। हर चीज़ के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो हमने क्या लिखा, माध्य। हमने ए बराबर कितना मान रखा है मेरे प्यारे बच्चों, पच्चीस मान रखा है। तो हमने क्या कर दिया, पच्चीस प्लस सिग्मा एफ यू का मान कितना हमारा आ गया, अट्ठाईस। हमने क्या कर दिया, अट्ठाईस। अगर माइनस अट्ठाईस आता तो यहाँ ब्रैकेट लगाते, राइट। एन का वैल्यू कितना है मेरे प्यारे बच्चों, इक्कीस। हमने क्या कर दिया, इक्कीस, और गुणे में कितना है, एच, एच का मान है दस। बस अब कुल मिलाकर हमें इसको क्या कर देना है, हल कर देना है। बहुत आसान है। देखो क्या करेंगे, इसको सात से काटते हैं, सात त्रिक इक्कीस और सात चौको अट्ठाईस, ठीक है। आगे बात समझे, तो पच्चीस प्लस चालीस बटे में तीन। अब हमें क्या करना है, बहुत सारे बच्चे अब इसमें ना लासा वासा लेके करने लगते हैं, भाई बहुत टाइम लगता है। देखो चालीस बटे तीन है, हम चालीस लिखेंगे और इधर तीन लिखेंगे, तीन एक कम तीन, एक हो गया, तीन त्रिको नौ हो गया, ठीक। फिर एक आएगा, दशमलव लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, यही बार बार आता जाएगा। इसका मतलब तेरह दशमलव तीन तीन आता जाएगा। बस हमें इनको जोड़ लेना है। जोड़ने का तरीका क्या है, पच्चीस दशमलव जीरो जीरो और तेरह दशमलव तीन तीन, तो तीन तीन दशमलव आठ और तीन, बोलो समझ में आया, अड़तीस दशमलव तीन तीन, ये हो गया। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। जल्दी से एक बार बता दीजिए आप लोगों को समझ में आया, क्या बात है, बहुत बढ़िया। चैट में बातें नहीं करो, अच्छे से पढ़ाई कर लो मेरे प्यारे बच्चों, अच्छे से पढ़ाई कर लो। बस यही करना है इस क्वेश्चन में, बहुत आसान है, कैलकुलेशन में कुछ नहीं है, एक फॉर्मूला और सारी चीजें। हाँ कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर ये एच कैसे निकालेंगे, कुछ कह रहे हैं सर you कैसे निकालेंगे। देखो भाई हम फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं। अब देखो यू का क्या, यू निकालने का क्या अच्छा तरीका है भाई। हमने बोला जिसको आप ए मानोगे उसके सामने जीरो, ऊपर माइनस में एक दो तीन चार और नीचे एक दो तीन चार, ऐसे लिखते हुए चले आओ जहां तक लिखना है। और उसके बाद एफ यू को गुणा कर दो, माइनस माइनस वाले एक साथ और प्लस प्लस वाले एक साथ जोड़ने हैं, यहां से आंसर आ जाएगा। उसके बाद हमने अपने मान रख दिए और आसानी से क्वेश्चन को क्या कर लिया, सॉल्व कर लिया। सात त्रिक इक्कीस, सात चौको अट्ठाईस, चार धाम चालीस, चालीस बटे तीन। बहुत आसान है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, बड़े आसानी से पेपर में ये क्वेश्चन कर लोगे।
चलो भाई स्क्रीनशॉट ले लो। और ये बड़ी गलत बात है कि आपने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है। इस क्वेश्चन पे जाते हैं। इन्होंने कहा वायु में सल्फर डाइऑक्साइड की सांद्रता भाग प्रति मिलियन को ज्ञात करने के लिए एक नगर के 30 मोहल्ले, एक नगर के कितने मोहल्ले हैं? 30। इसका मतलब यहां से एन का मान कितना आने वाला है? 30। पहले ही पता चल जाएगा कि भाई इन सबको जोड़ने पे 30 आएगा, है ना। फिर उसके बाद इन्होंने कहा कि आंकड़े एकत्रित किए गए हैं, नीचे प्रस्तुत किए गए हैं, क्या ज्ञात करना है? माध्य ज्ञात करना है। अगर आपने क्वेश्चन को पढ़ा नहीं ढंग से ना, तो आपको समझ में नहीं आएगा कि ज्ञात क्या करना है। समझ गए ना, ज्ञात क्या करना है समझ में नहीं आएगा। चलिए इसको हम लोग इधर बनाना शुरू करते हैं और अच्छे से आपको इसको हम एक्सप्लेन करते हैं। देखिए सबसे पहले इस तरीके से बनाएंगे और सभी को मैं बोल रहा हूं कि प्लीज अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से मेहनत कर लो ताकि एग्जाम में आप बहुत अच्छा मार्क्स लेके आ पाओ, है ना। अपने माँ बाप का नाम भी आप लोग रोशन कर पाओ बच्चों। अगर माँ बाप का नाम नहीं रोशन कर पाए तो ज़िंदगी में क्या कर पाओगे फिर, सही कह रहा है ना। तो बच्चों ये यहाँ पे क्या लिखना है? वर्ग अंतराल। यहाँ पे क्या लिखना है? वर्ग अंतराल। ठीक, तो वर्ग अंतराल क्या है? जीरो दशमलव जीरो जीरो से जीरो दशमलव जीरो चार, फिर कितना है? जीरो दशमलव जीरो चार से जीरो दशमलव जीरो आठ, फिर कितना है? जीरो दशमलव जीरो आठ से जीरो दशमलव एक दो, जीरो दशमलव एक दो से जीरो दशमलव एक छः, ठीक है, जीरो दशमलव एक छः से लेकर जीरो दशमलव दो जीरो, जीरो दशमलव दो जीरो से लेकर जीरो दशमलव दो जीरो से लेकर जीरो दशमलव दो चार। गिन लीजिए कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, आगे बात समझे, बस नोट डाउन कर लिया। अब हमें अपनी बारंबारता को नोट डाउन करना है एक स्टेप छोड़कर। ठीक है, तो यहाँ क्या करिए, चार बच्चों, यहाँ पे क्या हुआ नौ, फिर यहाँ पे क्या हो गया नौ, फिर यहाँ पे हो गया दो, फिर उसके बाद हो गया चार, और फिर से क्या हो गया दो। यहाँ पे हमें क्या निकालना है, एक्स। क्या निकालना है, एक्स। मैंने कहा था इन दोनों को जोड़ना है और जोड़ने के बाद इन दोनों को जोड़ना है और जोड़ने के बाद आधा करना है। लेकिन जब कभी भी क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आए तो एक चीज़ का याद रखना कि क्या ये सतत वर्ग अंतराल है, पहले ये चेक करो। इसको चेक करने के लिए जहां से खत्म हो रहा है वहीं से शुरू हो रहा है, जहां से खत्म हो रहा है वहीं से शुरू हो रहा है, इसका मतलब ये सतत वर्ग अंतराल है। अगर ये सतत वर्ग अंतराल नहीं होता तो पिछले सेशन में बताया हमने कि इसको सतत कैसे बनाना है, राइट। चलो अब हम एक्स निकालते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं, जीरो दशमलव जीरो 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 दशमलव जीरो चार जोड़ दिया हम लोगों ने तो कितना उत्तर आएगा, चार जीरो दशमलव जीरो जीरो, यही आ जाएगा। भाई हमने आपको सिर्फ जोड़ के दिखाया, मुझे पता था आंसर क्या आएगा। ठीक, अब हमें इसको क्या करना है, आधा करना है, दो से डिवाइड करना है, दो से डिवाइड करेंगे ये आएगा, तो नोट डाउन करते हैं।
क्या आएगा, जीरो दशमलव जीरो दो। इसी तरीके से इसको करेंगे जीरो दशमलव जीरो छः। आप देख रहे हैं कि इनमें चार चार बढ़ता जा रहा है, दो के बाद छः हो गया, अब यहाँ भी चार बढ़ेगा तो जीरो दशमलव ये भाई छः के बाद दस हो जाएगा, फिर अभी कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, फिर यहाँ कितना हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा। समझ में आ रही बात? यहाँ कितना हो जाएगा अट्ठारह बाईस हो जाएगा। इस तरीके से हो गया। मतलब कोई दिक्कत हुई क्या, कोई समस्या हुई क्या? कितना आसान बता रहे हैं ना सर। इसके बाद क्या निकालना है बच्चों, इसके बाद क्या निकालना है, इसके बाद यू निकालना है। यू निकालने का सबसे अच्छा तरीका कि आप सबसे पहले किसी को इसमें से ए मान लो, इसमें से आप किसी को अपना ए मान लो। किसको मान लो, एक दो तीन चार पाँच छः है, इसका मतलब दो नीचे से गए दो ऊपर से गए, इन दोनों में किसी को एक को ए मानना पड़ेगा। चलिए इस बार हम नीचे वाले को मान लेते हैं, नीचे वाले को मान लेते हैं, ये हमने ए मान लिया, ठीक। तो यहाँ हम जो जो लिखते हैं, यहाँ जो जो निकाल रहे हैं वो लिख दे जा रहे हैं। ए बराबर कितना आ गया बच्चों, जीरो दशमलव एक चार, ठीक है, अच्छे से क्लियर हो गया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके जस्ट सामने जीरो लिख देंगे और ऊपर क्या करेंगे माइनस वन, फिर माइनस दो, फिर उसके बाद माइनस तीन, इसके बाद एक, उसके बाद दो, ठीक। कल एक बच्चा बोल रहा था ना कि सर आप थोड़ा कठिन कठिन पढ़ाते हो, है ना, है ना शिवा, आप ही तो कह रहे थे, अब क्यों कह रहे थे पता नहीं। बेटा बड़ी आसानी से पढ़ा रहा हूँ, मुझे पता है आप इसलिए कह रहे थे कि सर आपका नाम ले, मुझे बहुत अच्छे से पता है, लेकिन मैं तो हर एक कॉन्सेप्ट को बताने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अगर बच्चों कॉन्सेप्ट नहीं बताऊंगा तो चीज़ें फिर कैसे समझ में आएंगी, राइट ना। अभी यू का मान मैंने ऐसे लिख दिया, लेकिन क्यों लिखा पीछे अभी बताया ना मैंने कि क्यों लिखा गया है, ठीक। अब इसको इससे गुणा किया, चार तिया बारह, नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, नौ एक कम नौ, दो जीरो जीरो, चार एक कम चार, दो दूनी चार, ठीक। एफ का मान जोड़ने के बाद तीन आएगा, तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि भाई एन, एन बराबर कितना आएगा, तीस आएगा, सॉरी, ठीक। यहाँ से सिग्मा एफ यू निकालेंगे, देखो जो बहुत अच्छा तरीका, बारह अट्ठारह तीस, तीस और नौ उनतालीस, माइनस का उनतालीस और प्लस का आठ, इसका मतलब यहाँ से जो उत्तर आने वाला है हमारे पास वो आने वाला है माइनस का इकतीस। बोलो समझ में आ गई बात। अब उसके बाद हम एच का मान निकालें, एच का मान इन दोनों को घटा लेंगे या फिर इन दोनों को घटा लो, इन दोनों को घटाएंगे तो उत्तर कितना आएगा भाई, इसमें से ये वाली वैल्यू घटा देंगे तो जीरो दशमलव जीरो चार ही आ जाएगा। अब हम लोग इसको हल करते हैं। अभी अभी पीछे बताया बच्चों मैंने इसको, क्या करेंगे, बारंबारता सॉरी माध्य बराबर एक्स बराबर सिग्मा एफ यू, है ना, A plus sigma F U बटे में एन और गुणे में क्या, एच। ए का मान कितना मान रखा है, जीरो दशमलव एक चार। सिग्मा एफ यू का मान निकाला माइनस का इकतीस, एन का मान निकाला तीस, एच का मान निकाला जीरो दशमलव जीरो चार। बोलो यहाँ तक क्या आप लोगों को समझ में आया? कुछ था इसमें? बड़ा आसान है ना, सच बताना बहुत आसान है। ठीक, आगे चलते हैं। तो ये आ गया हमारे पास जीरो दशमलव एक चार। अब आगे देखो क्या करना है आपको, बहुत अच्छे तरीके से बता रहा हूं मैं। ठीक, इसको इसके साथ गुणा कर लो, इसको इसके साथ गुणा कर लो और कुछ मत करो, इसको सिर्फ इसके साथ गुणा कर लो। देखो क्या करना है, जीरो दशमलव जीरो चार गुणा करना है किसके साथ, इकतीस के साथ। ठीक, इकतीस के साथ। तो एक काम करते हैं, बहुत अच्छा तरीका आपको बताते हैं। अरे चलो ठीक है, एक से करते हैं, चार जीरो दशमलव जीरो, तीन से करते हैं, तीन चौको बारह के दो, तीन चौको बारह के दो, हासिल हुआ एक, तीन जीरो जीरो, एक हासिल था हमारा। ठीक, एक हमारा क्या था बच्चों, हासिल था। दशमलव लगाओगे फंस जाओगे, दशमलव मत लगाओ, बाद में लगाते हैं। ठीक, तीन चौको बारह के दो हासिल हुआ एक, तीन जीरो जीरो हासिल एक था, हो गया तीन जीरो जीरो। ठीक, ये आ गया, कितना आ गया हमारे पास, चार दो एक, समझ में आ रही बात, और जीरो, दशमलव कितना संख्या बाद है, दो, एक दो, आंसर कितना आएगा, एक दशमलव दो चार। कितना आया, एक दशमलव दो चार। गुणा करने के बाद तो हमने क्या किया, हमने यहाँ लिखा माइनस एक दशमलव दो चार बटे में कितना है बच्चों, तीस, बटे में कितना है हमारा, तीस है। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं, बहुत प्यार के साथ समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग क्या करेंगे, बहुत ध्यान के साथ समझना, बहुत ध्यान के साथ। यहाँ हमारे पास चाहो तो इसको तीस से गुणा कर लो, एलसीएम ले लो, वो कर सकते हो, नहीं तो एक दूसरा काम करते हैं। ठीक, <coughs> सॉरी, इसको हम लोग पॉइंट हटाते हैं और दो जीरो नीचे बढ़ा लेते हैं। ऐसा करोगे और टाइम लगेगा। इसको ऐसा करते हैं, इसको ऐसा करते हैं, इसके साथ गुणा कर लेते हैं। ठीक, चौदह का चौदह, चौदह दूना अट्ठाईस, चौदह तो यहाँ कितना होगा, बयालीस। इसका मतलब यहाँ से मेरे पास उत्तर जो आने वाला है वो आएगा, इसको इसके साथ गुणा करेंगे, चौदह तिया बयालीस, इसका मतलब चार दशमलव चार दशमलव दो आएगा। गुणा करके तुम लोग देख लेना। ठीक, चार दशमलव दो जीरो और नीचे आ जाएगा हमारा कितना, तीस। ठीक, इसको इसमें से घटाएंगे। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, घटाएंगे। तो अब घटाते हैं, चार दशमलव दो जीरो और एक दशमलव दो चार, ठीक, दस में चार गए छः, अब यहाँ एक बच गया, हासिल ले ग्यारह तो ये आ गया नौ, यहाँ तीन बचा, तीन में एक गया दो, दो दशमलव नौ छः, कितना आएगा दो दशमलव नौ और छः, ठीक। अब इतनी बात क्लियर हो गई। अब उसके बाद हमारे पास कितना हो गया तीन, कितना हो गया बच्चों तीन हो गया। अब हम लोग तीन नहीं, नीचे कितना है तीस, इसको तीन से उड़ाते हैं, तीन दहम तीस, तीन नवा सत्ताईस, इतना आएगा तीन नवा सत्ताईस। इसके बाद फिर दो बचेगा, तीन वट चौबीस, ठीक, तीन वट कितना हो गया चौबीस हो गया। इसके बाद फिर मेरे पास दो बचेगा, फिर से तीन छंग अट्ठारह, इतना होगा। इसका मतलब हमारे पास जो आने वाला है, अब वहां ना लिखूँ ना, ठीक, यहां लिख देता हूं, मेरे पास जगह नहीं है, यहां लिख देता हूं जीरो दशमलव नौ आठ छः बटे में कितना हो गया दस, ठीक। इसको मैं लिख सकता हूं दस से भाग करूंगा तो जीरो दशमलव जीरो नौ आठ छः, लगभग मैं लिख दिया जीरो दशमलव जीरो नौ और नौ, या जीरो दशमलव नौ ही छोड़ दो। आपका आंसर कितना आ रहा है आपके बुक में बिल्कुल यही आ रहा है। देखो ये इसमें एक हम लोग जोड़ सकते हैं, अगर पाँच से ज़्यादा कोई नंबर होता है तो इसमें जोड़ दिया जाता है, समझ गए। अगर पाँच से ज़्यादा कोई नंबर है इसमें एक जोड़ दो, उसको हटा दो, ये हमारा क्या हो गया सही वाला उत्तर, ठीक, समझ गए बच्चों। इस तरीके से हमें अपने प्रश्नों को क्या करना है, करना है। बोलो यहां तक अगर कोई समस्या है तो आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ले लिया होगा आप लोगों ने स्क्रीनशॉट। आगे बात करते हैं। अभी हमारे पास क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ये क्वेश्चन नंबर है आठ। हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन को पहले पढ़ना है बहुत अच्छी तरीके से। लिखा क्या है जरा ध्यान से देखना। लिखा है कि किसी कक्षा में किसी कक्षा अध्यापिका ने पूरे सत्र के लिए अपने 40 विद्यार्थियों की अनुपस्थिति निम्नलिखित रूप से रिकॉर्ड की। इन्होंने देखा कि 11 बच्चे ऐसे थे जो जीरो से लेकर 6 दिनों तक क्या थे, एब्सेंट थे। ऐसे ही करके देखा उन्होंने 10 बच्चे ऐसे थे जो 6 से 10 दिनों तक क्या थे, एब्सेंट थे। इसका मतलब कुल जो बच्चों की संख्या है मेरे प्यारे बच्चों वो कितनी है, 40। हम लोग क्या करेंगे, इसको लगाना शुरू करते हैं और इसको भी हम लोग उसी विधि से लगाना शुरू करेंगे जिस विधि से हमने अभी क्वेश्चन किए हैं। तो सबसे पहला काम होगा हमारा क्या, वर्ग अंतराल को नोट करना, ठीक। मैं एक काम करता हूं, इस क्वेश्चन को मैं आप लोगों को खुद से करने के लिए देता हूं और एक दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को बताता हूं। तो इस क्वेश्चन को आप ना कर लीजिए होमवर्क, जैसे हमने अभी बताया था उसी विधि से आप इसको लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। अब हमारे पास दूसरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नौ। आठ हम लोगों ने, हमने आपको होमवर्क दे दिया है, इसको खुद लगाइएगा, ये वाला हम बताते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए चाहे तो इस क्वेश्चन का। अब क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित सारणी में पैंतालीस नगर हैं, ये नगरों की संख्या दी गई है कितनी, पैंतीस नगर, सॉरी। साक्षरता दर इनकी दी गई है, जैसे इन्होंने कहा तीन नगर ऐसे हैं जिसमें साक्षरता दर चवालीस से लेकर पचपन तक है और पचपन से लेकर पैंसठ तक है। कुछ ऐसे भी हमारे साक्षरता दर है जिन जो नगर की संख्या कितनी है, दस। अब इन्होंने कहा कि माध्य साक्षरता दर की क्या कर लीजिए बच्चों, गणना कर लीजिए। हमें क्या ज्ञात करना है, माध्य साक्षरता दर, राइट। अब माध्य साक्षरता दर कैसे निकालेंगे, जो मेथड अभी हम लोगों ने सीखा है उसी मेथड से हम लोग इसको करने की पूरी कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, वर्ग अंतराल बनाएंगे बच्चों। क्या करेंगे, वर्ग अंतराल बनाएंगे इस तरीके से। यहां क्या लिखेंगे, वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, ठीक। वर्ग अंतराल बनाने के बाद अब वर्ग अंतराल को नोट करेंगे। इसके बाद हम लोग बच्चों इससे x का मान निकालेंगे, फिर इसके बाद हम लोग इससे f का मान निकालेंगे, और उसके बाद फिर हम लोग इससे u का मान निकालेंगे, और फिर हम लोग इससे fu का मान निकालेंगे। इसका मतलब इधर x निकालने वाले हैं, इधर हम लोग f निकालने वाले हैं, इधर हम लोग u निकालने वाले हैं, और इधर हम लोग fu निकालने वाले हैं, ठीक। अब अच्छे से समझना, नोट डाउन करते रहना, और मैं क्या कर रहा हूं ध्यान से देखना। चवालीस से लेकर पचपन तक, सो चवालीस से लेकर पचपन तक, पचपन से लेकर कितना, पैंसठ तक, फिर उसके बाद पैंसठ से लेकर कितना, पचहत्तर तक, फिर उसके बाद पचहत्तर से लेकर पचासी तक, उसके बाद पचासी से लेकर कितना बच्चों, पंचानवे तक, और इसके बाद मैं इस तरीके से यहाँ पर ऐसे लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक। ध्यान से देखो। अब मैं सबसे पहले अब यू की, एफ की वैल्यू नोट कर लेता हूँ। नगरों की संख्या ये कितनी है, तीन, ठीक है, ये कितनी है, दस। ये जो भी संख्या आपको नीचे दी गई होगी ये हंड्रेड परसेंट यू एफ होती है, ठीक है। तीन, दस, इसके बाद फिर ग्यारह, उसके बाद फिर आठ और तीन। अब मेरा काम क्या होगा, एक्स निकालना। कैसे एक्स निकालते हैं, हमारे पास ये लिखा है चवालीस और ये क्या लिखा है पचपन। ध्यान से सुनिए, ये क्या है, चवालीस और पचपन। इन दोनों को जोड़ना है और जोड़ने के बाद हम लोगों को क्या कर देना है बच्चों, आधा कर देना है। दोनों को जोड़ना है और जोड़ने के बाद फिर आधा करना है। मुझे इस क्वेश्चन में जरा सा डाउट लग रहा है, मैं देख लेता हूं पहले। आप लोगों को बता दूं कि जो आपके क्वेश्चन में कराता हूं ये सारे के सारे एनसीईआरटी बुक के होते हैं। कौन सी बुक के होते हैं पता है ना, ये एनसीईआरटी बुक के होते हैं। हाँ, मुझे थोड़ा डाउट था और वो डाउट सही भी निकला। यहाँ पे आप 45 कर लो, यहाँ पे आप 45 कर लो। सर आपको कैसे पता चला, ये नंबर ना मैच नहीं कर रहे थे, इधर 45 होना चाहिए था। तो अभी मुझे क्या करना है, इनको जोड़ना है, जोड़ के आधा करना है। 55 और 45 जोड़ लेंगे 100 आएगा, 100 का आधा करेंगे 50 आएगा। अब मैंने देखा इनको जोड़ते हैं, इनको दोनों को जोड़ेंगे 120 आएगा, फिर उसको आधा करेंगे 60 आएगा। मैंने देखा 10-10 बढ़ रहा है, अब हम 10 ही 10 क्या करते जाएंगे, बढ़ाते हुए चले जाएंगे, है ना। हम लोग क्या करेंगे, 10-10 ही बढ़ाते हुए जाएंगे और इस तरीके से मेरे पास x का मान भी निकल आएगा। बच्चों जो हमारा मेन फार्मूला होता है वो क्या होता है, ध्यान से देखना। जो मेन फार्मूला होता है वो होता है हमारे पास सिग्मा एफ यू बटे में एन गुणे में क्या एच, ये मेन फार्मूला है हमारा, ठीक। और प्लस में इधर हमारे पास ए, और यही हमारा क्या है, माध्य, राइट। तो सबसे पहले अब मुझे ए की जरूरत पड़ेगी। ए को हमें इसमें एक्स में किसी को मानना है, हम बीच वाले को मान लेते हैं जो कि कितना है 70, बिल्कुल जैसे अभी माना वैसे ही। तो हमने यहाँ क्या लिखा, 70 लिख दिया, ठीक। इसके बाद अब मुझे क्या चाहिए, इसको जोड़ना पड़ेगा यहाँ पर n बराबर, जो कि हमारे पास दिया गया है कि 40 आएगा, आई थिंक 40 दिया है, देखो नहीं 35, 35 दिया गया है, तो इन सभी को जोड़ के 35 आएगा। देखो 35 नगरों की साक्षरता दी गई है। अब मुझे u निकालना है। बच्चों अभी मैंने आप लोगों को u निकालने का एक बहुत अच्छा तरीका बताया है कि आप इस 70 के जस्ट सामने आप क्या लिखेंगे, 0 और ऊपर माइनस वन माइनस टू, इस जीरो के नीचे 1 और 2 करते हुए आएंगे, सबसे अच्छा तरीका है, ठीक। अब इसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे, तीन दूना माइनस का छः, दस एक कम माइनस का दस और ग्यारह जीरो जीरो हो गया, आठ एक कम आठ हो गया, तीन दूना छः हो गया। समझ गए कि नहीं? अब ध्यान से देखेंगे, 10 और 6 जोड़ेंगे माइनस के 16 और उसके बाद 8 और 6 14, यहां से उत्तर आएगा हमारे पास माइनस का 2, ठीक। ये हमने वैल्यू निकाल ली, सिग्मा एफ यू इसकी वैल्यू आई है माइनस का 2, एन का वैल्यू जो है हमारे पास वह है 35। अब मैं एच का मान निकालूंगा, क्या होता है एच का मान, इन दोनों को घटाना है, 75 में 65 घटाना है, तो 75 में हम 65 को देंगे, घटा देंगे और मेरा सही उत्तर आ जाएगा 10, ठीक। इस तरीके से ए का जो मान था वो बच्चों 70 था, सिग्मा एफ यू निकाला हमने माइनस का 2 आया है, एन का मान है 35, एच का मान है 10। बड़ा आसान क्वेश्चन है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहां लिखेंगे 70 माइनस, इसको 5 से काटते हैं, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दुना दस, दो दुनी चार, चार बटे कितना हो गया 7, ठीक। अब मेरे पास इधर बचता क्या है, मेरे पास बचता है 70 माइनस चार बटे सात, चार लिखूंगा सात लिखूंगा, दशमलव लगाया जीरो बढ़ाया, सात पचे पैंतीस, पाँच होगा। फिर उसके बाद ध्यान से सुनते जाइएगा, फिर एक जीरो, सात सत्ते उनचास, अब इससे ज़्यादा भाग अभी इसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आंसर कितना आ जाएगा यहाँ से, जीरो दशमलव क्या आएगा मेरे पास, सत्तर माइनस जीरो दशमलव पाँच और नौ, घटाना है इसको मुझे, तो सत्तर दशमलव जीरो जीरो और मुझे घटाना है जीरो दशमलव पाँच और नौ, ठीक। दस में नौ गए एक, नौ में पाँच गए चार, फिर यहाँ पे जीरो ही नाइन हो जाएगा, राइट। यहाँ पे मेरे पास छः, इसका मतलब sixty nine point four one इतनी हमारी साक्षरता दर आ जाएगी। जल्दी से बताइए क्या आप लोगों को समझ में आया है, बहुत अच्छी तरीके से बताना कितना आ गया है। Sixty nine point four three आपकी बुक का आंसर है और मेरा आया है sixty nine point four one. तो हम बोल सकते हैं कि हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, दोनों लगभग सेम ही है, ये भी करेक्ट है वो भी करेक्ट है। अगर मैं भाग करते करते और आगे जाता तो मेरा और करेक्ट आंसर आता, बट ये बिल्कुल करेक्ट है, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। दशमलव के एक अंक तक अगर मिल जाता है, जैसे दशमलव के मेन उत्तर आ रहा है हमारा ये, ठीक, दशमलव के संख्या के बाद एक तक मिल जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। बोलो आप लोगों को क्या ये बात समझ में आ गई है? मुझे लगता है कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आपने बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। ऐसे प्रश्न की जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप स्ट्रांग बनोगे। अब मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात। अभी तक मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से सुनना मेरी बात, अभी तक मैंने आप सभी को प्रत्यक्ष विधि का क्वेश्चन करा दिया, मैंने आप सभी को कल्पित माध्य विधि के सारे क्वेश्चन करा दिए, ठीक है। मैंने आप सभी को क्या करवा दिया, मैंने आप सभी को पद विचलन विधि भी सिखा दी, ठीक है, पद विचलन विधि भी सिखा दी। देखो मैंने आपको एक बार बता दिया है, बात समझ रहे हैं मेरी, मैंने आपको ये बता दिया कि इन विधियों से कैसे प्रश्न को लगाओगे। मेरी मानिए इन प्रश्नों में टीचर के भरोसे बिल्कुल भी मत रहिए, आप जितना इनको खुद से प्रैक्टिस करोगे, एक बार आप मेथड जान गए, इनको जितना खुद से प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा आएगा। ये त्रिकोणमिति नहीं है, ये आपका पहला चैप्टर नहीं है, ये आपका दूसरा चैप्टर नहीं है, ये आपका वृत्त चैप्टर नहीं है, ये आपका कोई ऐसा चैप्टर नहीं है जिसमें आपको टीचर की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इनमें आपको टीचर ने एक बार बता दिया, आप इसके बाद खुद से मेहनत करो और अच्छे से तैयार करो। मीन निकालना direct method से, कल्पित माध्य विधि, पद विचलन विधि, इनको जितना हो सके अच्छे से अच्छे से आप लोग इनको ट्राई करो, राइट। तो आप इनको अच्छे से क्या करेंगे, तैयार करेंगे। आप लोगों के डाउट हैं कि मैं तैयारी कैसे करूं, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं बच्चों, जाके उन वीडियोस को ज़रूर देखना, ज़रूर देखना, ज़रूर देखना। अगर प्लेलिस्ट आप अच्छे से तैयार करोगे तो बहुत अच्छा होगा। मैंने आप सभी को माध्य जो है वो करवा दिया है। अब मैं कल क्या कराऊंगा, बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, ठीक है। कल क्या होने वाला है, कल नहीं क्योंकि अब मंडे को क्या होगा, सोमवार को।
तो कल है संडे, कल कोई क्लास नहीं। तो मंडे को क्या होगा जरा ध्यान से सुने। मंडे को पाँच बजे हम लोग एक सेशन करेंगे, ठीक है, जैसा कि डेली होता है, और एक सेशन आठ बजे करेंगे। जो आठ बजे वाला सेशन होगा इसमें हम लोग पढ़ेंगे बहुलक क्या होता है, और जिसे हम लोग अंग्रेजी में mode कहते हैं, ठीक। और फिर उसके बाद हम लोग इसमें क्या करेंगे, ये पाँच बजे वाले सेशन में क्या पढ़ने वाले हैं, इस पाँच बजे वाले सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, ध्यान से सुनना। इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग ये पढ़ने वाले हैं कि लैंगिक जनन किसे कहते हैं। तो ये पाँच बजे का सेशन है, इसको मिस मत करना। और ये जो हम लोग mode पढ़ने वाले हैं आठ बजे, इनको मिस मत करना। I think आप लोगों को ये बात बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो गई होगी। तो चलिए फिर आज के सेशन के लिए इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much. मुझे अभी कहीं जाना है इसलिए अब मैं इस सेशन को जल्दी से यहीं पे समाप्त करता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मेहनत करते रहो, कल फिर मिलते हैं। बाय बाय बच्चों, जो भी आपकी प्रॉब्लम है कमेंट सेक्शन में जरूर डाल दीजिएगा। Bye bye, take care.